Hello friend, welcome to the channel solution. इससे पहले मैंने आपके लिए एक रैंडम वीडियो बनाया था इंपॉर्टेंट information on medicine करके। आप लोगों ने उसे बहुत पसंद किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आपके रिक्वेस्ट पे मैं एक और important information on medicine part two बना रहा हूँ, जिसका जानना आप सबके लिए ज़रूरी है। बल्कि मैं तो आपसे रिक्वेस्ट यही करूंगा, वैसे मैं करता नहीं हूं, लेकिन आज के डेट में रिक्वेस्ट यही करूंगा कि इस इंफॉर्मेशन को आप अपने परिचित लोगों तक पहुंचाएं, क्योंकि ये सब कुछ इतना सिंपल है, ईजी टू अंडरस्टैंड है, लेकिन हम में से कुछ लोगों को छोड़ करके बाकी सारे लोग इसके ऊपर ध्यान नहीं देते हैं। मैं कुछ एग्जाम्पल आपके सामने यहाँ पे लगा हूँ। इन सारे वीडियोस को आप डिटेल से अगर देखना चाहेंगे इन ड्रग्स का, तो हमारे second channel pharmacy dictionary by Pushpendra Patel पे अवेलेबल है। तो आज का हमारा वीडियो किसके ऊपर डिपेंड होने वाला है? आज का वीडियो हमारा इस बात पे डिपेंड है कि जो भी मेडिसिन आप यूज़ करते हैं, चाहे वो आप अपने मन से ले रहे हैं जो कि नहीं लेना चाहिए, या कोई डॉक्टर ने आपको प्रिस्क्राइब किया है, या किसी और व्यक्ति को आप देख रहे हो जो ये मेडिसिन ले रहा है, तो उस मेडिसिन के पीछे चाहे वो कोई भी डोजेस फॉर्म हो, डोजेस फॉर्म का मतलब होता है कि किस रूप में है, सॉलिड में है, सॉलिड के अंदर टैबलेट आ जाएगा, कैप्सूल आ जाएगा, पाउडर आ जाएगा, लिक्विड में है, सस्पेंशन है, सिरप है, या अगर आप बात कर रहे हो एरोजोल के फॉर्म में, जैसे आप लोग अस्थमा का पंप देखते हो वो है, या उसको स्टिकर के रूप में, जो सिंपल लैंग्वेज अगर कहूँ तो बैंडेज की तरह आप चिपकाते हो, जैसे मम्स के रूप में यूज होता है, या फिर आपके आईवी, आईएम, एससी किसी भी तरीके से जाता है, वो लिक्विड डोजेस फॉर्म का एग्जाम्पल लाएगा। तो आपको उस ड्रग के पीछे कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दिए हुए होते हैं। ये इंफॉर्मेशन हम जनरली पढ़ते नहीं हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि अगर आप ये इंफॉर्मेशन नहीं पढ़ोगे तो किसी व्यक्ति की जान भी जा सकती है, या तो फिर जान जाने की नौबत तक आ सकती है। इसलिए हमेशा ये एक रिक्वेस्ट है मेरा कि जब कभी भी आप कोई भी मेडिसिन लो, भले ही आपके डॉक्टर ने आपको प्रिस्क्राइब किया हुआ हो, तो दो चीज़ों का विशेष ध्यान रखिए। पहली बात कि आपको डॉक्टर से कुछ भी नहीं छिपाना है, आपकी प्रेजेंट पास्ट हिस्ट्री भी डिस्कस करनी है। अगर आज आप किसी पर्टिकुलर बीमारी को लेकर डॉक्टर से मिल रहे हो तो उनको बिना पूछे ये भी बताओ कि आपको पास में ये ये प्रॉब्लम थी, आपको लिवर की प्रॉब्लम है, आपको किडनी की प्रॉब्लम है, आपको अस्थमा की प्रॉब्लम है, आपको एलर्जी की प्रॉब्लम है, जो कुछ भी प्रॉब्लम था या जिसका ट्रीटमेंट आपने किया था या अभी भी वो बन-, बरकरार रखा हुआ है, तो सब कुछ अपने डॉक्टर से बताइए, क्योंकि उसी के हिसाब से ड्रग ड्रग इंटरेक्शन को थोड़ा समझा और कम किया जा सकता है। और दूसरा कि अगर आपने ये नहीं बताया तो भी से इस ड्रग के पीछे जो इन्फॉर्मेशन है वो जरूर पढ़िए, हो सकता है कि ये आपकी या किसी परिचित की जान बचा सके। तो मैंने आपके सैंपल के लिए यहाँ पे आप काउंट करिए one two three four five six seven, लगभग सिक्स सेवन के आसपास कुछ एग्जाम्पल लिए हैं, रैंडम एग्जाम्पल है। इन ड्रग के ब्रांड नेम से कोई लेना देना नहीं है, ये सारे ब्रांड अच्छे हैं, अपने आप में बे-, बेहतरीन काम करते हैं। मैं इनके फेवर में ही बात कर रहा हूँ क्योंकि इन्होंने अपनी पूरी इंफॉर्मेशन पीछे दी हुई है और ये सबको पढ़ना चाहिए। तो आज का जो इंफॉर्मेशन होगा कि हमको दवाइयों के पीछे दी गई इंफॉर्मेशन को क्यों पढ़ लेना चाहिए।
चलिए शुरू करते हैं। इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूं। सबसे पहले आप अपने स्क्रीन के लेफ्ट साइड में अगर आप देख रहे हैं तो यह है प्रिडनिसोलोन डिस्पर्सिबल टैबलेट, जिसको यूज कैसे करते हैं, क्या काम करता है, वो सब सेकंड चैनल पे मिलेगा, उसका लिंक आपको मिल जाएगा। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पहले पार्ट का भी वीडियो का लिंक मिलेगा और उस चैनल का भी लिंक मिलेगा, जरूर देख लीजिएगा। मैं यहाँ पे ड्रग के एक्शन के बारे में कम बात करूंगा, पीछे इंफॉर्मेशन के बारे में ज़्यादा बात करूंगा। तो ये एग्जाम्पल है आपका omnacortil का, जिसका ब्रांड नेम omnacortil 10 है, मेन कॉन्स्टिट्यूएंट आपका prednisolone which is dispersible tablet. तो देखिए, पहली बात तो आपको पीछे इंफॉर्मेशन लिखा हुआ है डायरेक्शन फॉर यूज, इस पे जरा फोकस करिए। तो क्या लिखा हुआ है इसको थोड़ा मिटा देता हूं ताकि देख पाओ। Disperse the tablet in a teaspoon, यानी कि लगभग लगभग पांच M L of boiled and cooled water before administration और कैन डायरेक्टली विथ वाटर। ये इंफॉर्मेशन क्या है इसको समझाऊंगा मैं आपको, बहुत सिंपल तरीके से समझाऊंगा, लेकिन इससे पहले आप ऊपर के नाम को जरा फोकस करिएगा। ये आप ना डिस्प्रिन के केस में भी देख सकते हो, डिस्प्रिन का भी एक अच्छा एग्जांपल है इसमें। ये लिखा हुआ है प्रिडनिसोलोन डिस्पर्सिबल टैबलेट। इसका क्या मतलब होता है? एक फार्मास्यूटिकल्स या फिर Pharmacy से रिलेटेड स्टूडेंट या मेडिकल स्टूडेंट इसको जानते हैं, बट जनरली जनरल पब्लिक को नहीं पता, इसलिए मैं आपको बताता हूं। डिस्पर्सिबल टैबलेट का मतलब होता है एक ऐसा टैबलेट जो जिसको आप पानी में डालोगे तो वो डिस्पर्स हो जाता है, जो कि अंदर पानी के साथ रिएक्ट करके एफरवेसेंस निकालता है, जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ एयर को रिलीज करते हैं, डिस्पर्स इजीली फास्ट तरीके से घुल जाते हैं, उसको हम डिस्पर्सिबल टैबलेट कहते हैं। सबसे सिंपल एग्जांपल जो डेली लाइफ में मैक्सिमम हम लोग यूज करते हैं वह है आपका डिस्प्रिन। डिस्प्रिन को कैसे खाते हो आप? डिस्प्रिन लिखाते हैं, उसको पानी में रखे हुए जो गिलास में पानी रखा है उसमें डालते हैं, उसको जब पूरा घुल जाता है, बुलबुले निकलते हैं, उसके बाद आप पीते हो। ये डिस्पर्सिबल टैबलेट कहलाता है। तो अगर यहाँ पे ये चीज़ आपने नहीं ध्यान दिया कि डिस्पर्सिबल टैबलेट लिखा हुआ है, तो पीछे का इंफॉर्मेशन जरूर पढ़िए। यहाँ पे इंफॉर्मेशन लिखा है डिस्पर्स द टैबलेट, ये एक टैबलेट को आपको एक टी स्पून फुल यानी कि लगभग लगभग पाँच एम एल के पानी में, कैसा पानी, पानी कहने का मतलब यहाँ पे शुद्ध पानी से है, और इसीलिए वो स्पेसिफाइड कर दिया है कि पानी जिसको हम बॉईल करेंगे और उसको ठंडा करेंगे। तो ये क्यों लिखा है कि बॉईल करेंगे और ठंडा करेंगे? वैसे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, आप लोग इसको समझते नहीं हो, लेकिन है। देखो, बॉईल करने से क्या होता है, उस पानी में मान लेता हूं कि ये मेरा एक पतीला है जिसमें आपने पानी रखा, जब आप इस पानी को गर्म करोगे तो इस पानी के गर्म होने का कंडीशन कितना है, जब वो 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे ऊपर पहुंच जाए तब पानी गर्म होने लगता है, ये तो पता होगा आपको। तो इस 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे जब पानी गर्म होगा तो इस पानी में जो भी माइक्रोऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होंगे वो किल हो जाएंगे। इस पूरे प्रोसेस को हम बोलते हैं स्टेरिलाइजेशन, यानी कि बैक्टीरिया को मारने का प्रोसेस।
अब इसको गर्म कर दिया तो बैक्टीरिया खत्म हो गया। अब इसको ठंडा कर दोगे तो पीने लायक हो जाएगा। इसीलिए लिखा हुआ है कि गर्म करिए और ठंडा करिए। जब कभी भी आप बच्चों को सिरप देते हो ना, जिसको हम रिकॉन्स्टिट्यूट करते हैं, जैसे एंटीबायोटिक के सिरप जनरली कैसे आते हैं, एक डिब्बा होता है, डिब्बे में पाउडर होता है, उस पाउडर के साथ आपको डब्ल्यू एफ आई यानी कि वाटर फॉर इंजेक्शन मिलता है, और किसी किसी में नहीं मिलता, तो उसमें जिसमें नहीं मिलता उसमें लिखा हुआ होता है कि इतने एम एल पानी को गर्म कीजिए पहले उबलते तक, फिर ठंडा कीजिए, फिर मिक्स कर दीजिए। तो उसका पर्पस ही यही है कि इस पानी में कोई बैक्टीरिया प्रेजेंट हो, कोई माइक्रोब प्रेजेंट हो तो वह खत्म हो जाए। तो यहाँ पे ये लिखा है कि इसमें अब आप उसको टेबलेट को डाल दो और उसके बाद उसको आप यूज़ कर लो, या तो फिर डायरेक्टली वाटर में डिजोल्व करके आप ले सकते हो। यहाँ पे ये बात समझ में आ गई कि क्यों ऐसा बोला गया है। तो इंफॉर्मेशन नंबर वन कि हमें ये पढ़ना चाहिए। दूसरा, वैसे ये वाला जो इंफॉर्मेशन अब आपको मैं बताने वाला हूं ना, बहुत कम लोग पढ़ते हैं या बहुत कम लोग समझते हैं। देखिए इस पे लिखा हुआ है store in cool and dry place, protect from light. तो ये कूल एंड ड्राई प्लेस क्यों बोला, पहले इसको समझ लेते हैं। कूल और ड्राई, कूल का उल्टा हॉट और ड्राई का उल्टा वेट, और लाइट का मतलब होता है एकदम उजाला, तो उसका उल्टा डार्क। अब देखो समझो कॉन्सेप्ट को, बहुत ध्यान समझना, वीडियो लंबा होगा कोई दिक्कत नहीं, समझ में तो आना चाहिए आपका कि आप इस ड्रग को कूल प्लेस में रखिए, हॉट पे नहीं। हॉट का मतलब क्या होता है, मैं आपको ये नहीं कह रहा कि आप तवे पे रख दोगे इसको, ये तो कोई भी नहीं करेगा। इसका मतलब क्या होता है, देखो जब कभी हम दवाइयाँ लेते हैं तो दवाइयों को हम अपनी ईज़ के अनुसार, सुविधा के अनुसार अपने बिस्तर के आसपास रख देते हैं, ताकि रोज़ हमको दिखे वो सामने में और उसको याद आ जाए कि हमको लेना है और हम ले लेते हैं। तो कई बार ऐसा होता है कि बेडरूम के आसपास जहाँ पर आप दवाई रखते हो वहाँ पर खिड़की होती है, और खिड़की अक्सर हम खुला छोड़ देते हैं क्योंकि वेंटिलेशन आएगा, तो खिड़की से हवा तो आएगी आएगी, सही बात है, बट उसमें धूप भी आती है, धूप यानी कि गर्मी आती है। जब वो गर्म आएगा, हीट आएगा, तो वो जो हीट है इस ड्रग के अंदर जो भी कॉन्स्टिट्यूएंट होंगे आपके, ये तो डिपेंड करता है कौन सा ड्रग आप बात कर रहे हो, तो उस कॉन्स्टिट्यूएंट के अंदर केमिकल रिएक्शन कॉज करेगा, क्योंकि कई केमिकल रिएक्शन सनलाइट के प्रेजेंस में होते हैं, हीट के प्रेजेंस में होते हैं, तो वो अपना नेचर चेंज करने लगेगा, और उसका नेचर जब चेंज होगा तो आपको वो नेचर का नहीं मिलेगा जिस नेचर के चक्कर में आपने इसे लिया था, यानी कि उसमें केमिकल चेंजेस आएंगे। हो सकता है कि वो पॉइजनस कंटेंट में कन्वर्ट हो जाए, हो सकता है कि वो लेस एफिशिएंसी में कन्वर्ट हो जाए, और हो सकता है कि वो न्यूट्रल हो जाए, और हो सकता है कि वो यूजलेस हो जाए, तो वो आपका नुकसान पहुंचा सकता है। इसलिए आपको कूल प्लेस में बोला है, कूल बोला है, नॉट कोल्ड. कोल्ड का मतलब ये होता नहीं है कि आप फ्रिज में रख दो, इसको रखो रूम टेम्परेचर पे, लगभग थर्टी डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे के आसपास, यानी कि थोड़ा अंधेरे में, किसी किसी ऐसी जगह पे जहां पे ज़्यादा लाइट डायरेक्टली नहीं पड़ती हो, वहां रखो। ड्राई प्लेस का मतलब क्या है, अब मॉइस्ट इसका उल्टा है ना, तो इसको मॉइस्चर वाले प्लेस पे मत रखो, क्योंकि मॉइस्चर वाले प्लेस में रखोगे और अगर आप ये स्ट्रिप को कभी फाड़ रहे हो तो कहीं कहीं ऐसा होता है कि फटते फटते दूसरे के किनारे से निकल जाता है आपको फाड़ने का स्टाइल, तो वो जगह एक्सपोज हो जाएगा मॉइस्चर से। कुछ इस तरीके से मॉइस्चर अगर आप फाड़े हो तो वो मॉइस्चर अंदर आ जाएगा। मॉइस्चर कहाँ होता है?
आपको पानी डालने नहीं बोल रहा और ना ही आप इस पर पानी डालोगे, लेकिन मॉइस्चर हवा में होता है और मॉइस्चर हवा में है तो हवा अंदर तो आएगी और उस मॉइस्चर का पेनिट्रेशन हो जाएगा आपके टैबलेट पे। और ये ऑलरेडी डिस्पर्सिबल टैबलेट है, यानी कि बहुत ज़्यादा मात्रा में मॉइस्चर को अपनी ओर खींचता है। कोई भी टैबलेट हो वही करेगा, लेकिन इसका नेचर थोड़ा ज़्यादा है, तो उसके कारण से जो टैबलेट है वो ख़राब होने लगेगा और ख़राब होगा तो पिस-, पिसा जाएगा, गिलगिला हो जाएगा या उसका केमिकल चेंजेस हो जाएगा। केमिकल चेंजेस होने के लिए कई फैक्टर्स इन्वॉल्व है, धूप भी इन्वॉल्व है, लाइट भी इन्वॉल्व है, हीट भी इन्वॉल्व है, मॉइस्चर भी इन्वॉल्व है और कई फैक्टर्स इन्वॉल्व है, तो वो आपके नेचर को खराब कर सकता है। और लाइट की तो मैं बात कर ही दिया अभी, लाइट मतलब लाइट के प्रेजेंस में कई रिएक्शन हो जाते हैं। जैसे आप सीसी को देखे होगे कई सिरप के, तो उन सीसी का कलर कई बार ब्लैक होता है, आपके लिए ब्लैक होता है बट वो होता है एम्बर्ड कलर, उसको हम लोग भूरा भी बोल देते हैं। वो क्यों रखा रहता है कि भैया डायरेक्टली सनलाइट ना पहुंच पाए। अगर ये सिरप है, मान लो इसके अंदर सिरप रखा हुआ है, तो सनलाइट अगर अंदर चला गया डायरेक्टली तो उसके केमिकल में कोई ना कोई चेंजेस हो जाएगा। जैसे क्लोरोफॉर्म को हम आराम से मिट्टी तेल में रखते हैं, सॉरी ऐसे अंबर कलर के बॉटल में रखते हैं, सोडियम को हम मिट्टी तेल में डुबो कर रखते हैं क्योंकि वो रिएक्ट मत कर ले लाइट से या तो फिर पानी से, इसीलिए हम इसको कहाँ लाइट से बचा के रखते हैं। ये इन्फॉर्मेशन नहीं पता होती ना तो हम लोग ऐसे ही रख देते हैं और ड्रग काम अच्छे से नहीं करता और शिकायत करते हैं कि दवाई अच्छे से काम नहीं करी, इसलिए ये पढ़ना है। और लाल वाला का क्या मतलब है ये तो मैं पहले बता चुका हूँ। लाल वाला का मतलब ये है कि ऐसे ड्रग कोई जरूरी नहीं है but most of the case schedule category के ड्रग होते हैं जिनको बिना प्रिस्क्रिप्शन के लेना नहीं चाहिए। इसके बारे में हमने बात किया तो इसको अभी मैं फिलहाल स्किप करता हूँ। ये पहला वाला समझ में आ गया आपको। अब जरा दूसरे वाले पे फोकस कीजिए, दूसरा क्या है उसको मैं आपको दिखा दूं। दूसरा वाला जो टैबलेट है आपका वो है sumo cold, बहुत अधिक मात्रा में यूज होता है, किसी को बंद नाक, सर्दी, एलर्जी के रिस्पॉन्स होती है तो उसको ये ड्रग प्रिस्क्राइब किया जाता है। यह भी शेड्यूल कैटेगरी का ड्रग है। लेकिन क्या आपको पता है कि इसकी कुछ खास बातें होती हैं? इसको हम जरा जूम और कर दूं मैं। वो क्या खास बात होती है कि इसके अंदर कुछ कॉन्स्टिट्यूएंट हैं, जैसे ये देखो पैरासिटामोल। ये जो पैरासिटामोल है वो क्या है? पैरासिटामोल है एग्जाम्पल एंटीपायरेटिक का। ध्यान से सुनना, मैं कह रहा हूं एंटीपायरेटिक, मैंने एंटीबायोटिक नहीं कहा है। एंटीपायरेटिक मतलब ऐसे ड्रग जो बुखार को ठीक करते हैं। अब यहाँ पे पैरासिटामोल जितना कॉमनली हमको मिलता है, अगर आप सिंपली पैरासिटामोल लेने जाओगे तो वो ओटीसी प्रोडक्ट के रूप में आपको आराम से मिल जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं होती उसके साथ, और बहुत धड़ल्ले से लोग पैरासिटामोल को यूज़ करते हैं। लेकिन इतना भी सिंपल उसका मैकेनिज्म नहीं है, फार्माकोलॉजी नहीं है। अधिक मात्रा में पैरासिटामोल लेने से काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स आते हैं। उनमें क्या-क्या प्रॉब्लम आता है वो आपको तो बताता हूँ, क्योंकि वो भी लिखा हुआ है और ये मैं अपने मन से थोड़ी ना बोलूंगा, वो ड्रग की कंपनी खुद ही बोल रही है। यहाँ पे जरा ध्यान से देखिएगा, वार्निंग लिखा है। वार्निंग मतलब क्या होता है? चेतावनी। इसलिए जरा यहाँ पे पढ़िए क्या लिख रहा है, वार्निंग।
Taking more than the daily prescribed dose of paracetamol may cause serious liver damage. देखिए ज्यादा मात्रा में लोगे तो लीवर डैमेज कॉज कर सकता है और एलर्जिक रिएक्शन कॉज कर सकता है, sweating of the face, mouth and throat, ulcer भी कॉज कर सकता है, difficulty in breathing and itching और रैशेस, ये सारे के सारे कॉज कर सकते हैं अगर आपने Paracetamol के डोज को ज़्यादा लिया तो। अब ये कैसे पता चलेगा कि भाई डेली रिकमेंडेड डोज क्या होती है? अगर आप Paracetamol के 500 के बारे में बात कर रहे हो, 500 का अगर हम एग्जांपल के लिए बात करूं, 500 mg का Paracetamol अगर आप ले रहे हैं तो एक दिन में आप मैक्सिमम इसका 4 टैबलेट ले सकते हैं। तो 500 का 4 मैक्सिमम यानी कि कितना हो गया, 2 ग्राम, ठीक है, 2 ग्राम इसका मैक्सिमम डोज है। तो 2 ग्राम से कभी भी आपको एक्सीड करना नहीं है। अब ऐसा भी नहीं कि इकट्ठे 2 ग्राम का मैं ले, ले लिया या 4 टैबलेट ले लिया, ये भी बिल्कुल गलत बात है। एक टैबलेट के बाद दूसरा टैबलेट लेने के बीच में कम से कम 4 घंटे का गैप होना चाहिए। वैसे इसकी जरूरत नहीं पड़ती कि आपको 4-4 टैबलेट लेना पड़ जाए, बट फॉर एग्जांपल हम जो कंक्लूजन है कैलकुलेशन के साथ वो बता रहा हूं कि आपको 5 एम जी ड्रग के पीछे मैक्सिमम 4 टैबलेट ले सकते हो और हर एक टैबलेट के बीच में कम से कम 4 घंटे का गैप हो। इससे ज़्यादा टैबलेट बिल्कुल मत लीजिएगा वरना आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। तो Paracetamol इतना ईजी नहीं है, Paracetamol लीवर टॉक्सिसिटी भी कॉज कर सकता है, एलर्जिक रिएक्शन भी कॉज कर सकते हैं और ये सब कुछ लिखा हुआ है यहीं पे वार्निंग में, तो इसको भी जरा फोकस करके चलिएगा, पढ़ा कीजिएगा हर चीज़ों में। इसके बाद एक और ड्रग है जो Paracetamol के साथ कॉम्बिनेशन में है, जिसको भी हम लोग बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। कॉमन ड्रग के बारे अगर हम बात करें तो यह आपका कॉम्बिफ्लैम, यानी कि एक ऐसा ड्रग जिसमें आइबुप्रोफेन और आपका Paracetamol दोनों इंक्लूडेड होते हैं। Paracetamol का तो काम आपको बता दिया कि ये फीवर के लिए यूज़ होता है, जबकि आइबुप्रोफेन का ड्रग ये आपके पेन के लिए यूज़ होता है। जब कभी भी हमको पेन होता है तो हम या तो आइबुप्रोफेन सिंगल या तो फिर इसके साथ कॉम्बिनेशन में लेते हैं। कॉम्बिनेशन ज़्यादा काम करता है क्योंकि दोनों सेम कैटेगरी के हैं, सिनर्जिस्टिक इफेक्ट देते हैं। लेकिन जितना आसानी से ये ड्रग आपको मिलता है और जितने आसानी से आप ये ड्रग लेते हो, उसमें कुछ वार्निंग का भी पढ़ा है, ध्यान से जरा देखेंगे जरा तुम। ये देखिए warning, taking more than the daily dose may cause serious liver injury. ये क्यों लिखा है बेटा या दोस्तों? क्योंकि यहाँ पे Paracetamol है और ऊपर मैं आपको बताया sumo cold का, वो भी Paracetamol है, तो ये जो वार्निंग है वो तो Paracetamol का है। और मैक्सिमम जो भी Paracetamol कंटेनिंग सब्सटेंस होंगे, चाहे सिरप हो, चाहे टैबलेट हो, चाहे बच्चों का सस्पेंशन हो, उसमें ये लिखा हुआ ही होगा आपको, इसलिए Paracetamol का डोज एक्सीड मत कीजिएगा। यहां पे जरा ध्यान दीजिए, एक और कॉशन लिखा हुआ है जो बहुत कम लोग पढ़ते हैं। ये कॉशन क्या है मैं पढ़ दूं आपको। ब्रोंकोस्पाज्म मे बी प्रेसिपिटेटेड, मैं थोड़ा थोड़ा पॉज लेके बताते जाऊंगा। ब्रोंकोस्पाज्म मे बी प्रेसिपिटेटेड, इसका क्या मतलब है? देखो ब्रोंकोस्पाज्म मतलब होता है ब्रोंकिया का स्पाज्म, उसमें एक प्रकार से सकरापन आ सकता है। ब्रोंकिया क्या है? ये हमारा लंग्स होता है ना, लंग्स, इस लंग्स में ऑक्सीजन जाने के लिए छोटे छोटे पाइप्स होते हैं, जिनको हम ब्रोंकिया बोलते हैं। रफ रफ भाषा में बात कर रहा हूं। तो इन पाइप का डायमीटर लगभग लगभग मान लो कि कुछ ऐसा रहता है, जस्ट फॉर एग्जाम्पल इस तरीके से, ये इतना सफिशिएंट होता है कि इसमें से हमारा जो ऑक्सीजन है आराम से मूव करता है लंग्स पे, और लंग्स से आने वाले जो CO2 है वो आराम से एक्सहेल हो जाता है। तो कुल मिलाकर के ये इन ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का इनहेल और एक्सहेल होता रहता है। लेकिन जब कभी भी ये ब्रोंकिया इस तरह से स्पाज्म हो जाए, कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाए, तो इनका मूवमेंट O2 का और CO2 का कम होने लगेगा, तो इससे सांस लेने में तकलीफ हो जाएगी। ये हो सकता है किसी किसी केस में, कौन से केस में वही बताया। तो अब आपको समझ में आ गया कि ब्रोंकोस्पाज्म मतलब क्या होता है। मे प्रेसिपिटेट मतलब है ब्रोंकोस्पाज्म हो सकता है। किसको? सफरिंग फ्रॉम और with previous history of bronchial asthma, ऐसे व्यक्ति जिनको पास्ट में अस्थमा था या अभी भी है, उस केस में आइबुप्रोफेन या ये जो कैटेगरी ड्रग है वो ब्रोंकोस्पाज्म कॉज कर सकता है। इसीलिए मैंने शुरुआत में कही कि डॉक्टर से कुछ भी चीज छिपानी नहीं चाहिए। आगे पढ़ें, ibuprofen should not be given. ये जो आइबुप्रोफेन कंटेनिंग ड्रग है, मैं कॉम्बिफ्लेम की बात नहीं कर रहा, कोई भी ड्रग जिसमें आइबुप्रोफेन है उसकी बात कर रहा हूं, चाहे सिंगल हो या कॉम्बिनेशन हो। Ibuprofen should not be given to the patient और पर्सन हुम एस्प्रिन और अदर एनएसएआईडी, यानी कि इसको हम लोग बोलते हैं non steroidal anti inflammatory drug का कोई एलर्जिक रिस्पॉन्स हो। देखिए एलर्जिक रिस्पॉन्स का मतलब क्या होता है, जब आप किसी ड्रग को किसी को दोगे तो उसको सूट नहीं करेगा, सूट नहीं करेगा तो उसको कई प्रकार से खुजली होगी, आंख लाल हो जाएगा, आंख से पानी आएगा, नाक से भी पानी आएगा, उसको एलर्जी बोलते हैं। उसके पीछे कई कारण है, उस पर हम लोग डिटेल पे अभी नहीं जाएंगे, फिलहाल मैं मेन मेन बात कर रहा हूँ। तो जिसको भी एलर्जिक रिस्पॉन्स होगा उसको N S A I D drug नहीं देते। N S A I D इसका मतलब है non steroidal anti inflammatory drug, जिसके अंदर आपका आइबुप्रोफेन आ जाता है, पैरासिटामोल आ जाता है, डाइक्लोफेनेक आ जाता है, एसेक्लोफेनेक आ जाता है, निमेसुलाइड आ जाता है, मेफेनामिक एसिड आ जाता है। उनको हमको नहीं देना है। जिसको, किसको, जिसको पास्ट में अस्थमा की शिकायत रही हुई हो उसको नहीं देना है। इसके उसको प्रॉब्लम हो सकता है, अर्टिकारिया, रिनाइटिस की प्रॉब्लम हो सकती है, अस्थमा की प्रॉब्लम जिसको है उसको भी ये चीज़ें आपको नहीं देनी है। तो ये चीज़ें हमको पता थी, अगर पता थी तो बहुत अच्छी बात है, आपको ये आगे फॉरवर्ड करना चाहिए, और अगर नहीं पता थी तो अब आप जान गए हो ना, तो बाकी लोगों के साथ भी ये बातें आप शेयर करो। इसके बाद देखिए आगे ड्रग में मूव करते हैं। हमारा अगला ड्रग क्या है, यहाँ पे ड्रग के ब्रांड पे मत जाइए, बस एग्जाम्पल, वह आपका ओल्मिसार्टन। ओल्मिसार्टन यानी कि स्टेटिंग, सॉरी, ये जो है आपका एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर कैटेगरी का ड्रग है। ओल्मिसार्टन हो, टेलमिसार्टन हो, यही कंडीशंस है। टेलमिसार्टन का भी मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि ये जो बगल में दिखा है आपको टेलमिसार्टन का है, ये ओल्मिसार्टन का है। ब्रांड नेम की बात करो तो ओल्मिजेस्ट का है। इस पे क्या लिखा हुआ है, इस पे वार्निंग लिखा हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट वार्निंग है। ये है प्रेगनेंसी से related. When pregnancy is detected, olmesartan और telmisartan should be discontinue as soon as possible. It can cause injury and even death to the developing fetus when during the second and third trimester of pregnancy. ये बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है, ये जान बचाने या जान लेने वाला फैक्टर है, जरा ध्यान दीजिएगा। आखिर ये जो ड्रग है आपका टेन या ओल्मिसार्टन या टेलमिसार्टन, ये जो बगल वाला देख रहे हो ना वो भी वही है, तो दोनों को साथ में कोलैबोरेट कर देता हूं। चलिए ठीक है, ये ओल्मिसार्टन है, ये टेलमिसार्टन है, कैटेगरी है। यहां भी लिखा हुआ है वार्निंग, जरा देखिए, व्हेन प्रेगनेंसी डिटेक्टेड टेलमिसार्टन, यहाँ पे टेलमिसार्टन है, यहाँ पे olmesartan, should be discontinue as soon as possible as it can cause injury and even death to the developing fetus when used in pregnancy during second और third trimester of the pregnancy. दोनों को जोड़ के पढ़ते हैं। देखिए ये जो दो ड्रग है टेलमिसार्टन और एल्मिसार्ट, ओल्मिसार्टन, ये किसके हैं? ये ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने वाले ड्रग हैं। टेक्निकली इसे हम एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग कहते हैं। ये ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए है। तो यहाँ पे दवाई का कोई मेल फीमेल वाला जेंडर इशू तो होता नहीं, लेकिन फीमेल को भी हाइपरटेंशन होता है, ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ मेल को ही होगा। तो मान लेते हैं कि एक फीमेल है जिसको हाइपरटेंशन है और डॉक्टर ने उसको इस टेलमिसार्टन या फिर ओल्मिसार्टन इस कैटेगरी का ड्रग दिया है। इसको हम लोग बोलते हैं ऐसा ड्रग जो कि एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर को बिलोंग करता है, ठीक है, वो ड्रग दे दिया। अब ये ब्लड प्रेशर की दवाई तो थोड़ी लंबी चलती है, चल रही है, चल रही है, चल रही है, इसको लेने वाले ले रहे हैं। अब इस बीच में उनका एक ऐसा सिचुएशन क्रिएट हुआ कि वो प्रेग्नेंट हो गई। प्रेग्नेंट हो गई तो उनको ये चीज़ नहीं पता थी या उन्होंने पढ़ा नहीं या किसी ने बताया नहीं, डॉक्टर तो बताएगा नहीं क्योंकि उस समय जब ये डॉक्टर प्रिस्क्राइब किए हुए होंगे डॉक्टर इनको मेडिसिन, तब तो प्रेगनेंसी नहीं रही होगी, तब नहीं रही थी तब प्रिस्क्राइब किए, जब प्रेगनेंसी हो गई तो ये मैडम या कोई भी व्यक्ति वापस जाके डॉक्टर से तो बात किए नहीं होंगे, अगर किए हैं तो बहुत अच्छी बात है, मैं सिर्फ एक केस के बारे में बात कर रहा हूँ। तो उनको अब क्या करना चाहिए, जब ये प्रेगनेंसी डिटेक्ट होती है खास करके सेकेंड थर्ड ट्राइमेस्टर, ट्राइमेस्टर का मतलब क्या होता है, तीन महीने का एक सेट, नौ महीने को हम तीन भाग में डिवाइड कर देंगे तो तीन महीने का ट्राइमेस्टर एक बनेगा। तो उस केस में सेकेंड और थर्ड ट्राइमेस्टर में खास करके इस दवाई को डिसकंटिन्यू कर देना चाहिए। वैसे तो लिखा हुआ है एज सुन एज पॉसिबल, जब आप प्रेग्नेंट होते हैं तब तुरंत डॉक्टर को बताओ ये दवाई टेलमिसार्टन या ओल्मिसार्टन को छोड़ दो। क्यों? क्योंकि एक ऐसा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है जो अंदर वूम में डेवलप होने वाले बच्चे के लिए जानलेवा साबित हो सकता है। इस तरह के ड्रग कई कैटेगरी में बांटे गए हैं, उनमें से एक कैटेगरी होती है टेरेटोजेनिसिटी। टेरेटोजेनिसिटी मतलब होता है ऐसे एजेंट जो वूम्ब में, गर्भ में पल रहे बच्चे को या उसके ऑर्गन के बनने के प्रोसेस को अल्टर कर सकते हैं। ऐसे ड्रग को हम टेरेटोजन बोलते हैं, इसकी कैपेसिटी को टेरेटोजेनिसिटी कहते हैं। इसलिए प्रेगनेंसी के केस में इस तरह की दवाइयां नहीं लेनी चाहिए, अदरवाइज ये ड्रग मूव करेगा। अब ये सोचो कि कैसे मूव करेगा, हालांकि ये तो आपको पता होगा। अगर मैं ये एक बड़ा सर्कल बनाऊं जो कि मदर को रिप्रेजेंट कर रहा है और एक और छोटा सा रास्ता बनाऊं, फिर छोटा सर्कल से जोड़ दूं, तो ये एक मदर को रिप्रेजेंट करने वाला सर्कल है, ठीक है, और ये फीटस को रिप्रेजेंट करने वाला सर्कल है, और इन दोनों के बीच, बीच में जो कनेक्टिंग लिंक है ये आपका प्लेसेंटा है। तो जो मदर कुछ भी खाएगी, चाहे न्यूट्रिशन वाला खाए या फिर कोई टॉक्सिक सब्सटेंस गलती से चला जाए या कोई मेडिसिन चला जाए, तो ये सारी चीज़ें इसके थ्रू, मदर के थ्रू इस प्लेसेंटा से होता हुआ बच्चे तक पहुंचेगा। प्लेसेंटा को ये तो नहीं पता ना कि चीज़ अच्छी है कि ख़राब है, कि जाने दूं कि रोक दूं, उसका तो काम है पहुंचाना, चाहे कैसे भी चीज़ें हों। तो ये जो मेडिसिन है वो मदर के लिए तो ठीक है, मदर एडल्ट हो चुकी हैं तो उनको बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं होगा, लेकिन डेवलपिंग फीटस के लिए इसका थोड़ा सा भी डोज अगर चला गया तो ऑर्गेनोजेनेसिस में डिस्टर्बेंस हो सकता है। ऑर्गेनोजेनेसिस मतलब हर एक मंथ के अकॉर्डिंगली ऑर्गन बनता रहता है, इस ऑर्गन के बनने के प्रोसेस को ऑर्गेनोजेनेसिस कहते हैं। ये उसको पूरी तरह से डिस्टर्ब कर सकता है, इसीलिए इस केस को आपको अवॉइड करना पड़ेगा। जितने भी ड्रग मैंने यहाँ पे यूज़ किए हैं, चाहे आपका omnacortil हो, चाहे sumo cold हो, चाहे कॉम्बीफ्लेम हो, चाहे आपका ओमनोजेस्ट हो, चाहे आपका टेल्मा हो, telma 20, telma 40, telma other AM सब कुछ हो, या सिप्लॉक्स डी का हो, या सिप्लॉक्स का हो, इन सब के वीडियोस अवेलेबल है हमारे सेकंड चैनल पे, जहां हम मेडिसिन के बारे में बात करते हैं। उस चैनल का नाम है Pharmacy डिक्शनरी बाय पुष्पेंद्र पटेल। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और आप आसानी से खोज भी सकते हैं। इन सब का detail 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 video available है, आप चाहें तो पढ़ने के लिए, समझने के लिए देख सकते हैं। ये आपको समझ में आ गया। ये कितने लोगों ने पढ़ा होगा जरा कमेंट बॉक्स में बताइएगा। पढ़े हैं तो भी बताइए, नहीं पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते थे तो भी बताइएगा। और फाइनली एग्जाम्पल के लिए बात करता हूं एक और ड्रग, यह है ciplox D eye drop या ईयर ड्रॉप। ये मोस्टली सभी तरह के ईयर ड्रॉप के लिए एप्लीकेबल होता है। हम क्या करते हैं, अगर कोई आई इन्फेक्शन हुआ है तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं या तो नहीं भी जाते हैं और हम आई ड्रॉप लगाना शुरू कर देते हैं। जनरली इन्फेक्शन 3-4 दिन में ठीक हो जाता है अगर आप रेगुलर इंटरवल पे लेते रहोगे तो। उसके बाद हम उस दवाई को छोड़ देते हैं और फिर कभी फ्यूचर में ऐसा कुछ हो मत, या अगर हो गया तो उसको हम यूज़ करेंगे ऐसा सोच के रख देते हैं। अगर उस ड्रग की expiry date बची है तब तो फिर कोई डाउट की बात ही नहीं होती लोगों में, वो फटाफट यूज़ कर लेते हैं। कम से कम इतना है कि expiry date वो चेक करते हैं। लेकिन आपको पता है कि कुछ केस में expiry date का कोई खास महत्व नहीं रह जाता, जैसे कि आई ड्रॉप, ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशन। अगर आपने ये मेडिसिन आज के डेट में परचेस की हुई है, ठीक है, सपोज ये आज के डेट में परचेस की, 4 दिन या 5 दिन आपने यूज़ किया, इसके बाद आपका जो प्रॉब्लम था वो ठीक हो गया, डॉक्टर ने आपको 5 दिन लगाने के लिए बोला था। अब इसका एक्सपायरी 6 मंथ या 1 साल बाद है और आप इस एक्सपायरी के पहले ही, आगे के पहले मतलब खत्म नहीं हुआ है उसके पहले सोचते हो कि मैं इसको यूज कर लूं, इसलिए आप रख देते हो। लेकिन ऐसा नहीं करना है। क्यों? जरा ये पढ़ो, वार्निंग पढ़ो, सब जगह मिल जाएगा। पहला ये वाला वार्निंग में हमारे लिए कुछ स्पेसिफाइड नहीं है पहले वाले को। दूसरा पढ़िए, दूसरा पढ़िए, once the nozzle is pricked, यानी कि इसका नोजल अगर आपने प्रिक कर दिया, पियर्स कर दिया, स्पेलिंग पढ़ लीजिएगा, do not touch the nozzle tip as it may cause contamination. ठीक है, एक ये है। इसके पीछे एक और इंफॉर्मेशन लिखी थी, I think कि वो यहाँ पे छिप गई होगी या हाँ ये रहा, ये रहा इंफॉर्मेशन। इसको हम थोड़ा बड़ा कर देता हूं मैं आपके लिए। ये तो टच नहीं करना है वाली बात है और ये वाला बात है। टच क्यों नहीं करना है? टच करोगे तो कंटामिनेशन हो जाएगा और ये ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशन है, इसलिए आपकी आंखों में प्रॉब्लम हो सकती है। ये वाला और इंपॉर्टेंट है, use the solution, this, this line, this line को हम थोड़ा टिक कर लेते हैं।
Use the solution within one month after opening the vial. देखिए, इसका Expiry date हो सकता है छः महीना, साल भर का, और जो भी हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो आपको लगेगा कि Expiry date तो बचा हुआ है तो चलो आगे जाके यूज़ कर लूँ, लेकिन नहीं, ऑप्थेल्मिक के केस में ऐसा नहीं करना है। अगर आपने इसे ओपन किया तो एक महीने के अंदर इसे यूज़ करना है, चाहे यूज़ करिए या फेंकिए, ये अप टू यू है। बट मेरा मतलब यहाँ पे ये नहीं है कि एक महीने तक रो रगड़ देते हैं, पैसा वसूल लेते हैं, लगातार यूज़ करते हैं, ठीक हो गया फिर भी यूज़ करते हैं। नहीं भैया, ऐसा मैं नहीं कह रहा। ठीक हो गया तो बहुत अच्छी बात है, डॉक्टर ने सात दिन, छः दिन, पाँच दिन जितना भी बोला वो आपने यूज़ कर लिया, बहुत अच्छी बात है। उसके बाद आप इसको डिस्कार्ड कर दो, किसी और के लिए काम आएगा या मुझे फिर से काम आएगा तो लगा लूँ, ऐसा नहीं करना है, वो इन्फेक्शन कॉज कर सकता है। ये सब इन्फॉर्मेशन बहुत छोटी-छोटी है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होता है। आई होप कि सब कुछ आपको पसंद आ रहा होगा। ये सब जानकारी हमको पता है तो बहुत अच्छी बात है, बट अगर पता नहीं है तो पता करिए और अपने परिचितों तक, अपने नियर एंड डियर तक भी बताइए। और दूसरी बात, ये जो पूरी इन्फॉर्मेशन आप देख रहे हैं ऑथेंटिक पर्सन के थ्रू देख रहे हैं, मैं कोई जनरल पब्लिक, बीए या कोई और डिसिप्लिन का नहीं हूँ जिसका संबंध मेडिसिन से ना हो। मैं एक फार्मासिस्ट हूँ और प्रोफेशनल फार्माकोलॉजिस्ट हूँ, ग्यारह साल का टीचिंग एक्सपीरियंस है। तो जो भी इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ आपको मैं वैलिड सोर्स से दे रहा हूँ। और वैसे भी ये जो इन्फॉर्मेशन है ना, वो तो ओपन टू पब्लिक है, ये दवाइयों पीछे ही तो लिखी हुई है, मैं कौन सा अपने मन से आपको बता रहा हूँ, ये तो सबके लिए ओपन है, सबको ये पढ़ना चाहिए। कोई भी मेडिसिन ले रहे हो, पीछे पलटो, पढ़ो, समझो, फिर थोड़ा ध्यान में रखो। तो आई होप कि आपको हमारा जो दूसरा वीडियो था ये वाला, वो पसंद आया होगा। पहले वीडियो का लिंक मैं आपको दे दूंगा, चाहे तो आप वो भी देख सकते हैं। Thank you, take care.